दोस्तों, दांतों को साफ और सुरक्षित रखने के लिए सभी लोग सुबह और रात के वक्त टूथपेस्ट करते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि टूथपेस्ट पर अलग-अलग रंग की पट्टियां जैसे लाल, हरी, काली और नीली पट्टियां बनी होती है। लेकिन क्या आपने सोचा है इन रंगों का मतलब क्या होता है? आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। दोस्तों, सोशल मीडिया के मुताबिक टूथपेस्ट के ट्यूब पर बनी नीली पट्टी का अर्थ होता है कि वो टूथपेस्ट दवाओं से बना है, जबकि हरी पट्टी का मतलब होता है कि वह पूरी तरह से प्राकृतिक है। लाल पट्टी का मतलब होता है कि वह टूथपेस्ट प्राकृतिक एवं केमिकल तरह से बना है। वहीं काली पट्टी का मतलब होता है कि वह टूथपेस्ट पूरी तरह से केमिकल युक्त है। लेकिन दोस्तों, यह जानकारी पूरी तरह से गलत है। कुछ समय पहले यह अफवाह उड़ी थी कि काली पट्टी वाले टूथपेस्ट का प्रयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि उसमें ज्यादा केमिकल होता है। दोस्तों, आइए जानते हैं इन रंगों का सही मतलब। दोस्तों, यह रंग ट्यूब बनाने वाले मशीनों में लगे लाइट सेंसर को यह संकेत देती है कि ट्यूब किस प्रकार की और किस आकार की बनानी है। इसे सिर्फ सेंसर ही समझ सकते हैं। सिर्फ मशीनों को समझाने के लिए ही टूथपेस्ट पर अलग-अलग रंगों की पत्तियां बनी होती है। साइंटिफिक अमेरिकन नामक एक वेबसाइट ने बताया कि दुनिया में सभी चीजें तकनीक रूप से एक केमिकल है। प्राकृतिक चीजें भी एक केमिकल होती है। दोस्तों, अब तक के सभी वीडियो की लिंक नीचे पिन कमेंट में दी गई है, आप वहां से देख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।